Hello and welcome to Telly Talkies. दोस्तों, बिग बॉस के घर में ईशा की लगाई बिग बॉस ने जमकर क्लास। ईशा को जमकर सुनाया बिग बॉस ने। ईशा ने राशन टास्क में की थी सारी हदें पार, लेकिन इस बार बिग बॉस भी हो गए ईशा से नाराज और बिग बॉस ने बड़ा कदम उठाया। बिग बॉस ने ईशा को confession room में बुलाया और इस बार बिग बॉस ने ईशा को अकेले नहीं बुलाया, बल्कि उसके साथ karanveer को भी बुलाया। क्यों? क्योंकि बिग बॉस को इस बार इंसाफ करना था। ईशा ने राशन टास्क में चीटिंग की थी और जानते हैं उसने ये चीटिंग क्या की? राशन टास्क का आखिरी राउंड था और यहाँ पर बास्केट पूरी की पूरी मिल रही थी। करण चाहता था किसी तरीके से उसको चिकन मिल जाए। हालांकि अंडे चुमने उठा लिए थे, लेकिन करण वर्कआउट करता है और उसको चिकन चाहिए होता है। अब ऐसे में ईशा ने बड़ी चाल चली और ईशा ने आखिरी राउंड में ये कह दिया कि करण नहीं अविनाश जीता है, जबकि साफ-साफ प्रोमो में भी दिख रहा है कि अविनाश नहीं जीता था, जीता करण था। ऐसे में ईशा ने घर में जमकर बवाल काटा। घर में बड़ी लड़ाई हुई, जिसका नतीजा ये हुआ कि राशन का टास्क ही रद्द हो गया, क्योंकि ना करण माना ना ईशा मानी और इसमें आ गया बिग बॉस को गुस्सा। बिग बॉस ने बुलाया दोनों को confession room के अंदर। दोनों confession room में गए। बिग बॉस ने ईशा से कहा कि आप घर की टाइम गॉड हैं। घर की टाइम गॉड की सबसे बड़ी जिम्मेदारी क्या होती है? ईशा ने कहा, घर वालों का ख्याल रखना और उनकी डिमांड्स को पूरा करना और ये देखना कि घर में हर कोई ड्यूटी ठीक से कर रहा है या नहीं। जिसके बाद बिग बॉस ने कहा, पर आप में तो ऐसे कोई भी गुण हमें नजर नहीं आ रहे हैं ईशा। आप जब से टाइम गॉड बनी है तब से आप सिर्फ मजे ही कर रही हैं, एक भी जिम्मेदारी आपने ठीक से नहीं निभाई। आपको टाइम गॉड की पावर मिली थी और यह आपका फर्ज था कि घर वालों को राशन मिलता, लेकिन आपकी नासमझी की वजह से आज घर में राशन नहीं है। क्यों? क्योंकि आपको बायस्ड होना था अपने दोस्त अविनाश को जितवाने के लिए। उस समय karanveer जीत रहा था, लेकिन आपने क्या बोला कि अविनाश जीता है और karanveer ने भी अपनी कुर्सी नहीं छोड़ी, आपने भी अपनी जिद नहीं छोड़ी, जिसका नतीजा ये हुआ कि राशन का टास्क रद्द हो गया और मैंने राशन को वापस बुला लिया। ईशा, अगर आप इसी तरीके से घर में अपना कार्यकाल पूरा करना चाहती हैं तो घर वाले तो भूखे मर जाएंगे। और यहाँ पर बिग बॉस ने करण और ईशा दोनों को वो वीडियो भी दिखाया जिसमें सच्चाई बिग बॉस ने दिखा दी कि कैसे करण ही आगे था और अविनाश पीछे था। जिसके बाद बिग बॉस ने ईशा से ये कहा कि आप घर में टाइम गॉड बनने के लायक ही नहीं थी, शिल्पा का फैसला ही गलत फैसला था। दोस्तों, साफ है कि यहाँ पर अब बिग बॉस पहली बार करण को सपोर्ट कर रहे हैं और ईशा की क्लास लगा रहे हैं। आप क्या कहेंगे? आप अपनी राय हमें कमेंट्स में जरूर लिखकर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।